सिर्फ एक इस कटोरी से पूरे शरीर की गंदगी को कैसे बाहर निकाले, लिवर को कैसे ठीक करे, गर्मी को किस तरिके से अपने शरीर से दूर करेंगे, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ और आप देखेंगे इसका रिजल्ट हाथो हाथ आता है, आपको बहुत जादा बतने ही पड़ेगी बहुत सारी चीजों की कटोरी किस चीज की है, लंस तक वीडियो जरूर देखना, मैं आपको लंस में बताने वाला हूँ की कस चीज की है, लेना क्या है आपको, आपके सामने वो पेशन्ट होना चीज़िया या घर के मैम्बर होने चीज़िया जिनको लगता है कि उनके शरीर में दाने हो रहे हैं, फोरी फूंसियों हो रही है, च्छाले हो गए है मुँ में, शरीर में गरमी बन रही है, इस खुब acid create हो रहा है, तो उनकी जो शरीर की गरमी है, जलन है या उनको जो फोरी फूंसियों की problem हो रही है, उसको कैसे हम खतम करेंगे? घर बैटे दूसरी बात इसको कोई भी कर सकता है मतलब चाहे बच्चा है या फिर बुड़ा है बुजुर्ग है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ कटोरी को आप ध्यान से देख लीजिए ये कोई नॉर्मल कटोरी नहीं है नॉर्मल उसका घी भी ले सकते हैं और एक उचित मात्रा मिले सकते हैं सबसे पहले करना क्या है हलका सा दो चार बुंद आप कटोरी के उपर इस नाजल तेल को लगा लीजिए बहुत जादा नहीं लगाना नहीं तो कटोरी ठीके गी नहीं आपके हाथ में फिर उसके बाद में थोड पांच-पांच मिनट अगर आप रगडेंगे कटोरी अपने आप काली होने लग जाएगी लिवर की जितनी गर्मी है शरीर में जितनी भी गर्मी होगी सारी बाहर आती भी दिखाई देगी और आपको इसके बाद में बहुत ही ज़्यादा आराम मिलने वाला है यह एक मैं साथ आपको यह भी ध्यान रखना है कि अगर आप थोड़ा खाने का भी ध्यान रखें जैसे गर्मी चल रही है तो इसमें आप च्छाज ले ले च्छाज की जो तासीर होती है दो चीजों मैं काम करती है एक तो अगर आपका वजन बढ़ा हुआ है वजन कम कर देगा दूस कि शरीर से जितनी भी गर्मी गंदगी है जितने टॉक्सिंस है कोई लोग आते हमारे पास में सब्सक्राइब निकलेंगे निकलेंगे कैसे यह देख लो भईया निकल रहे देख लो तो यहां कोई दवाई नहीं लगाई गई आपके सामने और नहीं किसी तरह का कोई मशीन क्यों डेकर का आया हम भिलकुल सिंपल सा तरीका है घर 에 अ कि हाव फे अ है फ़िए है घर पहर पहली अपशेंद आप इसको यूज करेंगे जब तो प्रेश्र इस पे बगत ज्यादा तो उससे होगा क्या कि 3 in 1 मतलब तीन चीजे एक बारी में हो गई एक प्रेशर के पॉइंट दब गए गंदगी निकल गई शरीर की और सामने बाले को मज़ा भी आने लग गया और साथ के साथ बॉड़ी तो खेर रिलाक्स होई जाएगी तो यह देखो यह देखो हाथ को चलाना जल्दी जल्दी है बस यह दिहान रखना है स्पीड से उपर से देखिए एक बड़ी फिर से स्लो मोशन बता रहूं नीचे से जाएंगे उपर और नीचे उपर से फिर नीचे और इसको सही तरीके से तो जितनी भी बॉड़ी के अंदर समस्याएं है यह होती है हमारी गर्मी के कारण उपर से गर्मी लग रही है गरम खाना खा रहे हैं मसालेदार खाना खा रहे हैं तो उससे हो जाती है ठीक तो यह हम दूसरे प्रपर भी करके एक बड़ी आपको दिखा देते ये देखे, साफ मतलब हो सकता है कि पेशेंट क्योंकि हमारे पास में काफी टाइम के बाद आ रहे हैं, इनको पहले से प्रॉब्म है, तो हलका सा रगड़ते ही इनकी बॉडी रियक्ट कर रही है, कटोरी बिल्कुल साफ है, कटोरी में कोई दिक्ट नहीं इधर देखे, क्यो राजिता, इस यह कटोरी है командοι, आपको कटोरी लेनी है, भारी यह देख लिया। यह कांचे की कटोरी ओती है, भारी होनी चाहिए, पथली नहीं और, यह देखिए, भारी कटोरी। दूसरा तेल होना जाए अपने घर पर और जब हो जाए ठीक तो एक बारी कमेंट जरूर करिए कि केतना रिलिफ मिलाएं आप इसको और किसी भी टाइम कर सकते हैं कोशिश ये करे कि शाम के टाइम करे जब वो सोने के लिए जा रहे हों क्योंकि उससे उनको आराम भी लेगा और सुबह जब वो उठेंगे तो बिल्कुल फ्रैच उठेंगे मेरा नाम है नीरज कुमार और मैं एक नियूरो थेरपिस्टों नहीं दिली के अंदर